नमा विष्णु पादाया कृष्णा प्रिष्ठाया भूतले शीमते भक्ति वेदान्थ स्वामे निती नामिने नमस्ते सारस्वते देवे गौरवानी प्रचारिने निर्विषेश शुन्यवादी पाष्चात देशतारिने वांच्छा कल्पतरूभ्यस्च कृपा सिंधु भैवच पतिताना पावने भ्यो वैष्णवे भ्यो नमो नम्हा जैशी कृष्णा चैतन्या प्रभु नित्यानंदा श्री अद्वेत गदाधर शीवा साधी गौर भक्त विंदा हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे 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 रामा हरे रामा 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 हरे हरे रामा ए राम भदराया राम चंदराय वेदसे रगुनाथाय नाथाया सीताय पत्य नम्हा कूजन्तम राम रामे दी मदुरम मदुराक्षरम आरुहे कविता शाखां वंदे वालमिकी को किलम को अधार किया अपने हम है अपने हम शुद्ध है। लिए उन्हों ने उसको स्विकार कर लिया और विश्व Ama Mittramundi के विश्य में पिर हमने शुरू किया कि किस प्रकास से सतानद ना रे धालया के पूत्ते रे ऐ कता व रे में की कि सुनेदे लिए के राजा विश्वामित्र का वसिष्ट मुनी के साथ ऑंदना राजा के साहना होता है कि अर वसिष्ठ बैंके अंगे सामने प्रस्ताव रकते हैं उन्हें से यूद किया जाता है जिसमें वीश्वामित्र इसे पराजित होते हैं और उसके बार तपस्या करते हैं शिव को प्रसंग करके एक बहुत बड़ी सैना हासिण करते हैं लेकिन वसिष्ठूमुली के भ्रहम्दंड के द्वारा उनके सारी सेना को पराज कर दिया जाता है खतम कर दिया जाता है तो ब्रिश्वा मित्युम्य को रिलाइज होता है कि एक शत्रिय एक ब्रहामन से हमेशा नीचे होता है इसलिए मुझको ब्रहामन बनना है यानि ब्रहम रिशी बनना है और वही इस्तिति हासिल करनी है तो ब्र राजा त्रिशंकु उसको स्वर्ग लोग चाहिए स्वर्ग लोग में जाने के लिए वह पहले वसिश्मुनी के पास जाता है फिर उनके पुत्रों के पास जाता है वे सम्मना कर जाता है उनके दुश्मन विश्वामित्रमुनी के पास जाता है विश्वामित्रमुनी के पास सो अब नीचे आ रहें ने किशा जारा हाँ चलाओ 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 बचाओ चला चिलाओ जाका बचा बचाओ चिलाओ कि उनको भेजते हैं लेकिन एक इंद को भेस देते हैं और फिर विष्वामिध्यु मुनियेट स्व्रगलॉब बनाते हैं। बना तो देती हैं उनसे मैंटेन हीände होता है। सारी शक्टी उसमें इस्तिमाल कर देते हैं तो भगवान विष्ण से प्रात्ना करते हैं। पून रूप से उनके नाम का उचारन करते हैं, हेल्पलेस कंडिशन में उनके नाम का उचारन करते हैं, भवान विश्वा मिद्रमुनी को रिलाइज होता है, कि उनकी सारी शक्ती खतम हो चुकी है, अब वो सोचते हैं कि मैं इसके चक्र में फजगा, सारा समय और मेरा शक्ती का हास हो गया, और सोचते हैं अभी मैं दक्षिल दिशा में आया था, साउथ मतलब इग्नोरेंस, तो गोलता है अज्यानता के कारण मैं इसकी बातों में आ गया और अपनी सारी शक्ती मैंने खतम कर दी, तो आप मुझको के लिए आ सफलता के लिए कभी स्थान को कभी स्थिति को ठीक है लेकिन जो व्यक्ति वाकिए अपने गल्तियों से या फेलियर से सीखना जाता है वो इंटर्नल कॉजिस को देखता है लेकिन विश्वामित्र मुझी अभी भी क्या देख रहे हैं कि डारेक्शन के कारण शायद मेरे सफलता नहीं हो बाइसले वो वेस्ट उस पस्चिन वेस्ट पस्चिन दिशा में जाने का विचार करता है और पस्चिन दिशा में वो दुबारा से अपनी मेडिटेशन और उस्टेरिटी जब तब तपस्या शुरू कर देते हैं बहुत लंबे समय तक करते हैं सिर्फ फल लेते हैं जरुवत पढ़ने पर वो भी या कभी पानी की उनका वैसे तो परपस था कि जन्ता को प्रजा को सुख शांती के लिए वो ये करना चाहते थे लेकिन इंद्र जब भी कोई यग्य देखता है उसको सबसे पहले इंसिक्यूरिटी हो जाती है उनका ऐसा इंद्र का आसन प्राब करने का ऐसा कोई विचार नहीं था लेकिन इंद्र को इंसिक्यूरिटी हो गई अब जब इंद्र को इंसिक्यूरिटी हो गई तो उसने यग्य में अरपन किया जाने वाला एनिमल या जो भी जानवर था जो कि यग्ये के अरपन किया जाना था उसको चुरा लिया यह वहाँ पर प्रीष्ट थे उनको इस बात से थोड़ा से बुच्छा आ गया बोले ऐसे कैसे उसने चुरा लिया आप यग्ये के पूर्ते के लिए हमें जान परनी चाहिए अब आप एक आदमी को लेकर आओ जो कि आदमी अपनी अपको अपनी इच्छा से यह प्रवेश करने को यह यह में आहूती बनने के लिए तयार हैं अब राजाम अम्रीश की मुश्कले बढ़ गई बोले ऐसा आदमी कहां से लाओंगा बोले नहीं मुझे कुछ ने चुनना लेकर आना पड़ेगा कि अब उनके पास और और चार रह निएं हैं तो ढूंटने निकल पड़े एक ऐसे व्यक्ति की तलाश में जो हमने आहूती देने के लिए तयार हो जाए TV हो तो भूंतों धूर्य का रिशी के पास के धर में पोचे है रिचिका रिषी को शिकी के विएं है को оруж है की वहाई विश्या मित्रपुनी है रिख रात्ना करने लगई अपनी सारी सिंस्थिती उनको बताई है जोब ले मेरे तीन पुत्र हैं सोरे रिषीह को बोला उन्हों ने आपके तीन पुत्र वें एक मुझ को दे दो हम रिषब प्राथना करते है है। यह आपके तीन पुत्रों से एक लेक देख सकते हैं इसके लिए जिनके पर ज्यादा पुत्र हो इसे पास जाए है तो उनको सेवा के लिए कहा जाता है प्रहुपाज जी ने भी पिर्याश किया था भारत में लेकिन उनको सफलता प्रातनी हुई थी उस समय भी ऐसा ब्रवपाज में भूला आपके थी संताने एक को लगाई है नहीं आईल भी ऐसे देखते हैं जिनके कुछ ज्यादा संताने होती हैं देश सेवा के लिए और वो सब बेगने को तयार हो जाते हैं तो यह एक कल्चर की बात है है ना कि सेक्रिफाइस करने के अधिक कार्वा है उसको नहीं भेज सकती तो जो बीच वाला पुत्र था जिसका नाम था शुनाशेप शूनाशेप तो उसने सोचा कि माता-पिता मुझे को पसंद नहीं करते हैं लेकिन ऐसा नहीं है उनको बुरा तो लगा उनको बुरा लगा लेकिन फिर भी वो बुरा तो लगा कि इस बात के मुझको पसंद नहीं किया जाता लेकिन फिर भी वह अपने पाता प्रिता के प्रती क्रितग्य थे, किस परकास से उन्होंने मेरे को आज तर जीवन में बहुत प्रेम भाव से पाला है, मेरा बहुत ध्यान रखा है, मेरी इच्छाएं पूरी किया है, म उनको आवशकता थी, तो रिच्छी का राजा अम्रीश ने उनको ओफर भी दिया था, कि अगर आप अपना एक पुत्र हमें दे देंगे, तो हम आपको दस या एक लाख गाएं देंगे इस परकार से, तो उन्होंने सोचा, अगर मैं जाता हूँ, तो माता पिता कभी कुछ भला हो जाएगा, और ये राजा का भी भला हो जाएगा, उसको अभी आशकता है, वैसे मैं किसी काम का नहीं हूँ, तो किसी के काम ही आजाओं, तो काम का बन जाओंगा, तो इसलिए उन्होंने जाना स्विकार कर लिया, अभी उन्होंने बलाए, इसको सबसे ज़ादा जर लेकिन मैं यूसलेस परसनुट्रेस किसी काम आजयाओं यूस फी रजय ऑन्होंने जानाश्रिकार किया थीक है तो वैसे जनरली एक सेंग तर्फ जिए और वैलॉ नहीं कर पाता उसकी कोई वैल्यू नहीं करता तो इसमें अहंकार की बात नहीं आ रही है कि अहंकार एक अलग चीज है लेकिन और जैसे बताते हैं लेकिन अगर एक साधारन दिखने वाला पत्थर भी अगर उसके उपर प्रेशर पड़ता है और समय के साथ प्रेशन से वो पत्थर क्या हीरा बन जाता है तो इसी परका से शून शेप नहीं जानते थे और फिर उसमें बहुत ज्यादा चमात आने लगती है कि एक हीरा तयार नहीं जा रहा है क्योंकि जैसे इस्तितियों का उनको सामना करना पड़ रहा है अब उनके विचारों में प्रगती होगी या विचारों में और सुधार आएगा तो दोनो रत पर बैठ कर यग्यशाला की तरफ चले जाते हैं दुपहर तक कोश्ट कोश्ट एक स्थार्ट पर पहुंचते हैं वहाँ पर सोचते हैं थोड़ा सा लंच ब्रेक कर लिया जाए थोड़ा सा सुस्ता लिया जाए रेस्ट किया जाए थोड़ा सा लंच करते हैं और गलत ले लिया शायद मैंने जल्द बादी में डिसिजन ले लिया है एक राजा के लिए अपने जीवन को त्यार को कर देना क्या कितना उचित है जिसको मैं जानता है इससे क्या फायदा होगा तो मुझे कुछ ना कुछ प्रयास करना चाहिए अपनी जान को बचाने का लेकिन इस राजा का भी sacrifice पूरा होना चाहिए तो कुछ को कश करना चाहिए तो आज पास गाउं, एक लेग के किनारे रुके होते हैं , आज पास के गाउं में जाते हैं, गाउं में जाते हैं उनका पता लगता है कि यहां पर एक महान तपस्वी है, तप कर रहे हैं आप जाईएएं, उन से कुछ मदद की गुहार लगाई है, तो उनके पास पोच जाते हैं, और जैसे उनको देखते हैं, उनकी खुशी का ठिकाना नहीं रहता, क्यों सुन शेफ कौशिकी के पुत्र है, यानि कौशिक रिशी, विश्वा मित्रमुनी उनके मामा है, अपने मामा को देखकर, उन उनके उनकी खुशी का ठिकाना नहीं रहता है, और उनको पूरा यकीन हो जाता है, ऐटाधाया, अरा भुआन को भग्वान का कोई बहुत भड़ा प्लान है, नहीं तो इस लेग के पास रुकना, पिर मामा घी का या विश्वा मित्रमुनी का मिलना ये कोई संयोग नहीं है कृष्णा है वो भगवान का बहुत बड़ा प्लान है इसके पीछे जाके उचे चर्नों में गिर जाते हैं मेरे रक्षा करो मुझे बचा विश्वा मित्रमुनी आखे लेने के पश्चाद विश्वा मित्रमुनी विचार करते हैं इसका नोन करने के पश्चाद वो अपने पुतरों को जो की महा पर उपस्ती थे उनको कहते हैं आप मेंसे कोई एक चले जाओ मेरे पास बहुत सारे पुछथ रहें कोई एक चले जाओ और सुन शेट की जान बज जाईगी तो उनके पुतर मना कर देते हैं नहीं जी नहीं हम नहीं जाने वाले हैं, हम क्यों अपनी जान जोकी में डालें या हम क्यों अपनी जान का त्याग करें इन शुन शेप के लिए मना कर देते हैं विश्वा मितल मुनी खोड़े से निदाश हो जाते हैं, निदाश किसलिए वो क्यों कि निदाश इसलिए होते हैं कि ये लोग साधू है साधू संत बनने का प्रयास कर रहे हैं तो साधू का जीवन दूसरों के लिए है त्याग करने के लिए है अपनी विशे में चिंता नहीं करने चाहिए दूसरों की सेवा करने के लिए अगर कुछ त्याग भी करना पड़े तो उसको त्याग करने के वमेशा हमको तदपर रहना चाहिए तो इसलिए वो थोड़े से निरास हो जाते हैं और उनको शाप देते हैं अपने पुत्रों को शाप देते हैं अच्छा तुम्हारा ऐसा ही विचार है ठीक है तो तुम आदिवासी बन जाओ और आदिवासी के रूप में अपना जीवन मे आधारित होता है और साधूं का जीवन स्वार्थ रहीत होता है और आदिवाशनों का जीवन स्वार्थ यूग होता है हर चीज में अपना अपना विशे सोचते हैं लेकिन साधू कभी अपने विशे में सोचते हैं साधू संत भगवान के भग उनका जीवन त्याग का जीवन है तो हमेशा त्याग करना चाहते अपने ज़्यादर चिंटा नहीं करते तो यहां पर तीन करेक्टर्स की विशें में जैसे चर्चा ओ रही है तीन करेक्टर कौन-कौनस हैं अभी आपको कुछ भी होता हो लेकिन मेरा जीवन प्रॉसपर होने चाहिए मेरे जीवन में पुशाली आने चाहिए कर्णा बीपढ़े तो मेर्स वह रहना benefit लीए? अम्रीश चाहते थे अपने सेक्रिफाइस को सफल बनाने के लिए अगर आपको अपने त्याग भी करना पड़े जीवन तो अपना जीवन त्याग भी कर दिये तो ऐसा जीवन कहलाता है जीवन जो की प्रतीस परधा यानि लाइफ कॉंपेटिशन पर बेस्ट होता है दूसरे का त्याग करके दूसरे को सेक्रिफाइस करें के दूसरे को दाप पर लगाकर दूसरे को एक्स्प्लॉइट करके दूसरे को इस्थमाल करके दूसरे का फायदा उठाकर जीवन बिताया जाता है या लाइफ कॉंपेटिशन तो बहुत शुन शेप का जीवन दाप पर लगा दोनों को भी बज्जाउं और इनका वो भी ऊजए सदसा लाधी बीना टूठे मेरा जीवन घ्ज्टी रहना ह breathing है तो ऐसा जीवन जने दिखा गया तो लाइफ FOR Cooperation है इनग वी वी जूछ किया लाइफ और तीसरी तरफ विश्वा मित्रमुनी का जीवन है विश्वा मित्रमुनी जिनका जीवन पूरी तरह से सेवा के उपर आधारित है मतलब मैं जीता हूँ आपकी खुशाली के लिए अपना कोई इंट्रेस्ट नहीं है यहाँ पर विश्वा मित्रमुनी वो जीवन प्रकट कर रहे है उन्होंने बोला अपने पुत्रों को कि आपको अपने जीवन का त्यार कर देना चाहिए दूसरों की कुशाली के लिए लेकिन उन्होंने स्विकार नहीं किया इस बात को तेकिन उनका ऐसा निर्देश था अब विश्वा मित्रमुनी ने कोई बात नहीं दूसरा हल निकाला विश्वा मित्रमुनी ने शुन शेप को दो वैदिक मंतर बताए ठीक है सिखाए उन्होंने जिसको उसने पूरे एकागरता के साथ पूरे ध्यान के साथ और विद फुल फोकस और विद फुल अटेंशन उसको याद कर लिया तो एक्जामपल दे रहे हैं जिस परकास से एक शेर शिकार करता है चाहे घरगोश का पूरे ध्यान से वो शिकार करता है पूरा फुल फोकस फुल उसका टेंशन होता है किसी भी परकार की कोई चूक नहीं होने चाहिए तब ही वो उसमें सफलता हासित करता है तो इस परकार से शुन शेप उन्होंने मंत्रों को याद कर लेता है अब विश्वान मित्रमुनी से मंत्रों के बारे में शिक्षा प्राप करके शुन शेप उस थान पर वापिस आते हैं जिस थान पर नहीं नहीं जिस थान पर राजाम्रीश सो रहे हैं उनको उठाते हैं चलो भाई चलो लेट हो रही है है sacrifice पूरा नीं करना गया जिए कब तक सोते रहोगे जो सोवत वो स कोवत है जलो उनको ले जाते हैं म Давए और Tapish में पोचने हैं और पिर उन पो टैयार किया जाताभा उनको सजाया जाता है लाल-वस्तर पिना जाते लाल Living ।- अई ऐसे और जब उगिषाला की तरफ मतलब उनके हाउती देनेवाली होती है वे पूरे ध्यान के साथ एकागरता के साथ उन दो मंत्रों का उचारन करते हैं तो उस थान पर उनके उचारन से प्रसंद होकर इंद्र और भ्रह्मा वहां पर प्रकट हो जाते हैं और शुन शेप को आते ही सबसे पहले आशिरवाद देते हैं क्या चिरन जी भी भवो, आपकी दीर घाई हो, लंबी उम्रो और फिर कहते हैं कि हम ये गोशत करते हैं, ये गोशना करते हैं कि यग्य सफल हो गया और अमरीश महाराज को यग्य का फल भी देते हैं तो उसकी जान भी बज गई, यग्य पर सफल हो गया विश्वामित्रमुनी के कारद, ठीक है अब यहाँ पर शुन शेप, ये शुन शेप थोड़ा सा अजीव सा नाम है शुन का अर्थ होता है, हैं क्या, जीवनी, कुत्ता, शुन शुन और शेप कार्थ होता है उसकी पूझ, शुन शेप कुत्ते की पूझ, ऐसा नाम तौन रखेगा, ऐसा अजीव सा लिखने वाला नाम माता-पिता के द्वारा रखा गया, लेकिन बहुती बख्वास सा नाम है, कि किसी को बुलाना हो उसको बोला जाया तो उसको कैसा is希望 की मीन यहाँ पर समझाते हैं मैं उसका नाम है तो एसे लोगों के उपर भौकता है, कि लोगों के उपर भौकता है, जो लोग शास्त्रों का अध्हन तो करते हैं लेकिन बहुत तेजकती से पड़ते हैं,優 itSave好了, लुचकी में करते हैं, उसके गूर तातवर्य को समझ भी पाते हैं और बस 4th gear में, 5th gear में, 6th gear में, 10th gear में बस पढ़ते चले जाते हैं, पढ़ते जाओ, पढ़ते जाओ, पढ़ते जाओ, पढ़ते जाओ, निप्टा दिया, ये भी निप्टा दिया, वो भी निप्टा दिया, ये भी निप्टा दिया, समझ में आया, नहीं आया, को उनको realize कराते हैं कि आपको शास्त्रों को अच्छे तरीके से समझने की आवशकता है ठीक है इसलिए उनका नाम ऐसे ऐसे नाम इसलिए रखा गया ताकि वो भी शास्त्रों के निचोड को समझ पाएं और अपना जीवन उनके उपर आधारित कर पाएं शास्त्रों को समझने का आर्थ यही है ना बहुत बड़ा प्रवचन करता बनना नहीं या बड़े-बड़े श्लोक कोट करना नहीं शास्त्रों का मर्म समझने का मतलब है जीवन को अपने शास्त्रों के अनुसार बिताना तो यहाँ पर शुन्य शेप को यह समझ में आने लगा और इसलिए माता पिता के द्वारा उनका नाम रखा गया था कि इस प्रकार से शास्त्रों के आधार पर व्यक्ति को अपने जीवन का को बिदाना चाहिए तो उनको क्या लेसंस मिले उनको दो लेसंस प्राप्त हुए शुन्य शेप को एक तो कि इस भौतिक जगत में आपका कोई भी सच्चा हिताशी नहीं है बोले माता पिता माता पिता का भी एक अल्टीरियर मोटीव था उनको माता पिता ने उनको अल्टीरियर मोटीव था राजा के द्वारा उनको एकसेप्ट की गया तो उनका अल्टीरियर मोटीव था उनको समझ में आया कि आपका कोई सच्चा सुक्षिंतर महीं है सभी कोई ना कोई सबका कोई ना कोई अल्टीरियर मोटीव रहता है और दूसरा की भगवान की शक्ती से बड़े किसी और की शक्ती नहीं है तो यह उनको कब रिलाइज हुआ जब उन्होंने मंत्रों का उचारन किया और मंत्रों का उचारन करने कून रूप से जब उनको विश्वा मित्रमुनी के द्वारा प्रेडना दी गई और उनको ऐसा मंत्र सिखाए गए जिसके द्वारा वो दिप्रिशक्ती की शरण को स्विकार कर सकते थे तब उनको रिलाइज हुआ कि यही सबसे बड़ी चीज है ठीक है तो उनको ऐसे रिलाइजेशन हुआ कि अगर मैंने इन मंत्रों का उचारन किया है जब मैं मुश्किल की घड़ी में था अगर नियमित रूप से इन मंत्रों का उचारन किया जाए तो उसका कितना बड़ा फायदा हो सकता है बोले मैंने मुश्किल की गढ़े में उचारन क्या मेरी लाइफ बज गई भ्रम्मा और इंद्र फ्रकट होए लेकिन जब नियमित रूप से इस दिव्य शक्ति का कि मैं शरण को स्विकार करूँगा तो उसका कितना बड़ा फाइदा मुझको हो सकता है इसी लिए तब कभी-कभी होता है न देखते हैं कुछ लोग सो इसी परकास से या सीजनल डवोटीस होटे है जैसे आज कल कद्वोटीकी संख्या में भारीशिभृृत्य भिविन्हें और प्राप्णाओं की संख्या में भारीशिभृत्य हो गई है तो, ठेंक्स टू करोना करोना मानना चाहिए या कोरोना मानना चाहिए लोग सविकार रहे हैं और क्या रहे हैं कि अभ भगव्वानी रख्षा कर सकते हैं रहे हैं आपने जो भी हो लेकिन अगर नियमित रूप से हम करें गे तो इस बहुत तीक जगत में हमको रिलाइज होगा जो बहुतिक जगत का असली रूप है या असली सभाव है जैसे भगवागीता में बताया गया है भौतिक जगत का क्या सभाव है दुखालयम है और अशाश्योत हमें दुखाएंगे याएंगे और टेंपरेरी है कितना भी यहां पर अच्छी फैसलिटीज हम लेले हम से चिन जाएंगी तो इसलिए नियमत रूप से भगवान की शरण को स्विकार करना चाहिए ऐसा रिलाइजेशन साने के बाद शुन शेप ने अपना एक निर्णे लिया क्या निर्णे लिया कि आप उसको साधू का जीवन स्विकार करना चाहिए और पूरी मानव बहुत सारे शास्त्रों को भी लिखा तो जैसे देखा जाए एक यूजलेस व्यक्ति के स्थे वह और बाद में बहुत महान महारिशी बन गए यानि की यूजलेस पत्थर जब उस पे प्रेशर पड़ा सरकम्स्टांसिस का तो एक हीरे की तरह बन गए और बहुत काम आने व जाता है तो यह तो हम लाज खाकर सीख जाएं या प्रेड़ना पाकर सीख जाएं यह हमारे उपर डिपेंड करता है और लेकिन जो सीख जाता है वो आगे जिन्दगी में प्रगती करता है तो इस प्रकार से शुन शेप की कुछ रिलाइजेशन होई और इधर विश्वा मित्रमुनी उन्होंने रिलाइज किया कि उनकी बहुत सारा समय और शक्ति व्यर्थ में चली गई है शुन शेप के आजान के कारण लेकिन उन्होंने अब क्या कर सकते थे समय समय वेस्ट हो गया अब उन्होंने दुबारा से तपस्या करना शुरू किया और अपनी तपस्या को धीरे-धीरे बहुत गहरा करते गए बहुत गहरा करते गए जितना वह गहरा करते जा रहे थे उतना ही इंदर की इंसे सबसे उन सुन्दर स्थी मेंका को वहां पर भेजा विश्वा मित्रमुनी के तपस्या को भंग करने के लिए विश्वा मित्रमुनी जिस थान पर तपस्या करें थे महां पास में एक लेक जीर थी मेंका ने उस धीर में प्रभेश किया और भहुत धीरे मंध-मंध गती से मंद-मंध आवाज में लेकिन भहुत शुडीली आवाज में गाना गाना शुतिया उसके शरीर से वह सुन्दर महट निकल ली थी तो गाने की अवाज उनके करनों में प्रवेश किया और फ्रेगनेस उनकी नाख में प्रवेश किया और यह सब महसूस करके उन्होंने जब आंखे खोली तो आंखे जैसे ही उसके सुन्दर शरीर पर पड़ी तो आँखों के माध्यम से काम उनके हिदे में प्रवेश कर गया तो काम आँखों के माध्यम से हिदे में प्रवेश करता है अगर सुनकर या सूंग कर हम आँख इग्नोर कर सकते हैं तो बचना बहुत असान है लेकिन अगर धृष्टी डाल देंगे तो बचना बहुत मुश्किल होता है क्योंकि आत्कों के माधम से काम बहुत तेज गती से हितने के अंतर प्रवेश्च कर जाता है और बार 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 देखते हैं उतना ज्यादा और वह इंटेन्सिफाई हो जाता है तो कहते हैं फॉस्ट लूप बहुत इनोसेंट हो सकता है तो इंटेंशनल है और वो पॉल डाउन का कारण बन सकता है मेंका के द्वारा आकरशित होकर विश्वा मित्रमुनी ने उसका संग किया और उसका संग करते-करते दस साल बीट गए अपना अपना लक्षे पून रूप से भूल गए लेकिन एक दिन अचानक उनको याद आ गया कि मेरा तो लक्षे कुछ और था मैं कान के द्वारा प्रभावित हो गया और मैं एक बार दुबारा असफलता का मुझ देख रहा हूं किसलिए क्योंकि मैं काम के वशिगूत होकर इस इस्त्री का संग कर लिया हो ना हो यह इस्त्री इंद्र के द्वारा भीजी गई आए लेकिन अब उन्होंने थोड़ा सा समझदारी से और जिम्मेदारी से काम लिया हाना कि जब मेंगा को पता लग गया विश्वा मितरमुनी को पता लग गया है तो वो दर से कापने लगी लेकिन विश्वा मितरमुनी ने उनको कुछ नहीं का और इस बात के रिस्पॉंसिब्लिटी लिया कि मेरी गल्ती थी, मैं इसके द्वारा आकर्षित हो गया, मेरी गल्ती थी अपनी गल्ती को मानते हुए उन्होंने उसको कोई श्राब नी दिया देखे थोड़ा सा स्टल प्रगती हो रहा हुँ गया, एक तरीके से देखा जाए तो अभी उन्होंने responsibility लिया, तो काम के द्वारा आकर्षित होकर अपने लक्षे को भूलकर उन्होंने अपना बहुत सारा समय और गवा दिया, यह बिल्कुल इसी प्रकास से है, मन के द्वारा हमको ऐसे विचार या काम पूर्ट विचार दिये जाते हैं, जो बिना विचारे, इनके ऊपर act कर लेता है, उसको आगे बहुत समस्य है, उसका सामना करना पड़ता है, विश्वा मित्र मुनी अपनी कल्ती को मान कर, उसकी जिम्मेदारी लेते हुए उस थान से आगे बढ़ गए, उन्होंने बोला, अभी मुझको पश्चिन दिशा में भ रफ्रुक किया और हिमाले की तरफ चले गए, हिमाले पहुचकर वहाँ पर भी कई वर्षों तक कड़ी तपस्या की, और उनकी तपस्या से, कड़ी तपस्या से प्रशन होकर ब्रह्मा जी उनके सामने प्रकट हुए, ब्रह्मा जी उनके सामने प्रकट तो हो गए, लेकिन ब्रह्मा जी ने उनको कहा कि बहुत कारेशेश है There is a long way to go इससे पहले आप ब्रहम रिशी बनें आपको अभी इंद्रियों पर पूरी तरे काबू करना होगा अभी आपका इंद्रियों पर पूरी तरे काबू नहीं हुआ है अभी आप ब्रहम रिशी नहीं बने है तो ब्रहमा जी ने उनको फ्लैटली इतना स्ट्रॉंग अपना ओपीनियन या फीड़बैक दे दिया एक तरीके से तो ऐसा फीड़बैक पाकर उन्होंने अपनी तपस्या को और इंटेंसिफाई कर दिया कितना इंटेंसिफाई गर्मियों में अपने चारों तरफ आग का घेरा बनाते थे और अपनी तपस्या करते थे सर्दियों में क्या बोलते हैं वो धंडी या बरफ से जम्योई नदी में प्रवेश कर जाते थे और अपना जब और तपस्या करते थे प्रहुपाजी ने ये एक्जाम्पल दिया है भगवर्गीता में प्रहुपाजी एक्जाम्पल देते हैं बोलते हैं एक यह तरीका है चाओ तो यह तरीका अपना लो लेकिन हमको हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम एक वो सरल तरीका भी है, जिसमें ना आग के घेरे की आवशकता है, ना बरफ की सिल्यों की आवशकता है, किसी की आवशकता निया है, ये जैसे भी किसी पे स्थितिन हैं, बस Hare Krishna Mahamantra का निरन का रूप से जब करो, लेकिन ये Krishna Consciousness Process, Chanting of Hare Krishna Mahamantra को बताते हैं, इतना असान है, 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 the Krishna Consciousness Process is so simple that you tend to miss it, इतना असान भी हो सकता है, विश्वा में तुमनी पागल थे, हजारों सालों तक तपस्या की आखा घेरा बनाया, बरफ में चले गए, भई महनत करनी पड़ती है, बच्चों का खेल नहीं असान है, भगवत प्राप्ति को ऐसा थोड़ी आसानी, सिर्फ Hare Krishna महामत कर लो और भगवत प्राप्ति हो जाएगी, तो यह हरी नाम की शक्ति को जानते नहीं है, जो लोग वो ऐसी बाते करते हैं, हरी नाम में इतनी शक्ति है, कि उसमें किसी भी ऐसी आवशक्ता नहीं है, बस एक चीज जो आवशक्ता है, नियमित रूप से जब करना, लगाता जब करना और ध्यान पुर्वक जब करने का प्रयास करना, उनकी इतनी इंटेंसिफाइड तपस्या को देखकर, इंदर दुबारा इंसेक्योर हो गया, बार बार उसको बार, पता नहीं कितनी बार, रंभा नाम की अपसरा को भोजा, तो रंभा जानती थी, विश्रम मित रूनी कुछ भी कर सकते हैं, थोड़ा सा डर री थी वो, कहीं उनके क्रोध का मुझको कारण बनना पड़े, कहीं अपना अभिशाब न दे दे, तो थोड़ी सी हिच के चाट रही थी, लेकिन इंदर क मना भी नहीं कर सकती थी, तो इसलिए बिचारी मरती क्या ना करती ही, उनके बात मान कर आ गई, और साथ में काम देव भी आए, और इंदर खुद भी आए, तीनों महाँ पर प्रकट होकर, इंदर ने एक कुकु बर्ड का रूप ले लिया, और बहुत मिटी मिटी आवाज भी अपूल बनाने का दिया, और काम देव महां के वातवरन को बहुत ही सुन्दर बना दिया, बहुत ही प्रैगनेट बना दिया, फूलों की वर्षा होने लगी गई, और बहुत ही सुबंदित हवा चलने लगी, तो मध़ूर भी रच्वने पर्पस क्या था? तो इंसाइड द लस्टी डिजायर सगें, उनको आकरशित करना था उनकी तरफ लेकिन विश्वा मितु उन्हें इस बार सावधान थे, समझदार थे, लेकिन काम को वो कंट्रोल कर लिया, लेकिन अपने ग्रोध को कंट्रोल नहीं कर पाई रहे, उनकी बॉला नहीं, अब इस वहागो शाब दे दिया, तो पत्थर की बन जाओ, और उसको भी पत्थर बना दिया इंद्र और काम देव ने जब यह देखा वहाँ से तुरंट नोदोग आ जा रहा हुआ भुले वो तो बोलते है दुम दगा भाग लिये अब वहाँ हमारे को भी शाब मिल जागा, इसकाली यहां से निकल लो लेकिन विश्वा मित्र मुनी को रिलाइस हुआ, मैं दुबारा आसा खलता को मुझ देख रहा हूँ दुबारा मैंने अपनी शक्ति को द्मेस्ट कर के लिए कि मेरे अंदर इतनी शक्ति है अपनी शक्ति का खास कर दिया अभी कुरोध के द्वारा होता है कि हमें साधना के बदले हमको कभी-कभी यश्प राथ होता है ये तो अच्छा नियुक्ष होती है विश्वा मितमनी थोड़ा सा और पश्चाताब करने लगें और ये जानना हमको चाहिए कि क्रोध जो व्यक्ति क्रोध करता है खुद उसके अपने लिए ही सबसे बड़ा दुख का कारण क्रोध बनता है अगर अब विश्वा मितम ने रिवाइज किया उत्तर दिशा में भी कुछ फाैदा नहीं हुआ अब मुझगो पूर्व दिशा में जाना चाहिए तो पूर्व दिशा में चले गए बोलें तीन बार lí taught हार चुका हूँ, तीन बार सफलता का मुझ देख चुका हूँ, बस अब और नहीं, अब मुझको किसी भी हाल पर सफलता चाहिए ही चाहिए, अब उन्होंने अपनी तपस्या को और कड़ा कर दिया, और कठिन वाउ ले लिया, वाउ और साइलेंस, मौन वरत धारंग किया, ब सालों सालों तक अपनी तपस्या करते रहे, और बहुत लंबे समय के पश्चाद, जब उसमें कुछ तपस्या के ब्रेक एक तरीके से कह सकते हैं, लेकर कुछ खाने वाले थे, बहुत लंबे समय के बाद इंदर तुरंद पर खट हुए, और बोलें मुझको कुछ खाने को देतो प्रहमबण के रूप में आए, तो जो भी उनके पास था, वो सब उनके दे दिया उसको, किसी परकार का कोई द्वेश और कुछ वो नहीं किया, कोई रियक्शन नहीं किया, और सब देने के पश्चा दुबारा से अपनी तपस्या में लग गए, और अब उनकी तपस से disturbance आ गया, और जब उस तब ब्रहमा जी और सभी देवी देवता उस थान पर प्रकट हुए, विश्वा मित्रमुनी के सामने प्रकट हुए, और उन्होंने कहा, कि आप ब्रहम दिशीर बन चुके हैं, उठिये, और तब उन्होंने आशिरवाद दिया, और इसके साथ- आशिरवाद चाहिए, तो वो मांग लीजिए, उन्होंने आशिरवाद मांगा, कि सभी वेदों का ज्ञान मेरे को प्रकट हो जाए, सभी वेदों का ज्ञान मुझको आ जाए, और इसके साथ-साथ, जो वसिष्ट है न, वसिष्ट, और बाकि ये जो सारे रिशी गन है, उन्हों को ब्रह्म रिशी मानना चाहिए, उन्हें बोला ठीक है, उन्हों सब में मान लिया, तो उनको थोड़ा सा रिलीव, ऐसा रिलीव का उनको एहसास हुआ, रिलीव क्या कहेंगे, तसल्ली, तसल्ली हुई, उनको बहुत तसल्ली हुई, ठीक है, अब वसिष्ट, जो आखिर कारफल उनको प्रात हो गया है और उनको अभिशेक कराया उनके चरणो की पूजा की पूरे प्रेम भाव के साथ और आदर के साथ और उनको रिलाइज हुआ कि ये भ्रहम रिशी बनना वाकई कोई बच्चों का खेल नहीं है और इसके साथ साथ उनको अपनी गल्ती का हैसास हुआ कि एक महान सादू से महान व्यक्ति से इर्षा करके मैंने अपनी जीवन की सबसे बड़ी गल्ती किया अगर भ्रहम रिशी नहीं बनने होते तो उनको यह हैसास नहीं हो पाता और अपनी गल्ती के लिए उन्होंने शमा याशना किया और उनके चर्णों की शरन को स्विकार किया कि आप मुझे शमा कर दीजे और मुझे को स्विकार कीजे दोनों ने फिर एक दूसरे को अपने गले लगाया और जो द्वेश था अब वो प्रेम में परिवर्तित हो चुका था तो इस परकार से हम देखते हैं विश्वामित्र मुझे के दृड़ता ने उनको साधारान राजा से एक महान रिशी बना दिया ठीक है विश्वामित्र के इस चैप्टर की या कहानी की शुरुवात ही द्वेश के साथ लेकिन वो खतम होई क्यान के उपर और धक्ती के साथ ठीक है और इसके साथ साथ धग्वान के प्रति प्रेम और विनमरता का भाव भी उनके हिते में रकट हो चुका था तो सतानंद रिशी जो ये कथा को सुना रहे हैं विश्वा मित्रमुनी के तीन गुनों की चर्चा करते हैं वो बताते हैं कि विश्वाग मित्रमुनी की द्रिड़ता, विश्वाग मित्रमुनी का प्रयास बिना किसी रुखावट के प्रयास करना अज सफलता होने के भावजूद भी उन्होंने साइर नहीं मानी, कभी भी depressed नहीं हुए, कभी भी मोरोस नहीं हुए, और लगातार प्र इस कारण से उनको सफलता प्राप्त वी भगवान शी राम और लक्षमन जब विश्वा मित्रमुनी के इस प्रकास से उनके जीवन की घटनाओं के विश्व में सुनते हैं उनकी स्ट्रगल्स के विश्व में सुनते हैं तो उनका उनके प्रती आदर का भाव और बढ़ जाता है और जनक महाराज महा पर उपस्तित होते हैं वो जब विश्वा मित्रमुनी की महांता जिबारे में सुनते हैं उनके गुंगान के विश्व में सुनते हैं तो अपने आपको ब भागेशाली समझते हैं कि ऐसे महान गुर्म रिशी मेरे राजे में उपस्तित हैं तो उनसे प्रात्ना करते हैं कि आप रिपया करके कुछ और समय यहां पर रहिए कि बारा दिनों तक रहिए अभी सीता का स्वेंबर होने वाला है यग होने वाला है तब तक आप यहां पर रहिए तो उनसे प्रात्ना करते हैं और यह सब क्याकर उनको इंविटेशन देंकर राज्ये से कि कोने पर या किनारे पर आउट्सकर्स में वो रूते होते महां से चल वो रिफ्लेक्ट कर रहे है अपने जीवन के उपर आप विचार कर रहे हैं तो पूरा देखते हैं पूरा एपिसोड क्या है कहां से शुरुआत हुआ देश द्वेश से सुरुआत हुआ और यह आप न पर भागवान के प्रति प्रेम हो गया तो देखे आ ऐसा कैसे हो गया बहगवान के प्रति उनका जिए उनका क्नम प्रेम भिक्सित हो गया। अन्हों निहां उन्हों निए उनका पूरी तरह से इसकनी Nanakil na वह मतलो है वह था उनको वहां उनको के सार्ग बेढर में देशात है." और स्वर्ग को बनाय रखने में सारी शक्ती का इस्तमाल किया अब ऐसी अवस्था में थे शक्ती बची नहीं है उसको उसको मेंटेन नहीं कर पारे तो उन्होंने helpless condition में उनका ऐसा लग रहा था उनका सर फट जाएगा क्योंकि इतनी शक्ती लग रही थी शक्ती उनके पास थी नहीं और शक्ती लग नहीं थी तो पूरी helpless condition में होकर बहुत तेज से पूरा दर्द में पूरा आसाहय होकर जोर जोर से उन्होंने भगवान के नाम, भगवान विश्णू के नामों का उचारं किया उन्होंने भगवान विश्णू के नाम का उचारं किया पूरी तरह से helpless होकर असाहय अवस्था में आकर उन्होंने जब भगवान विश्णू के नाम का उचारं किया तो उनको तब भगवान विश्णू प्रकट हो गए उनकी आसाहय देनी अवस्था को देख कर भगवान प्रकट हुए भगवान उनके सामने प्रकट हुए तो ये उनके पूरी की पूरी जर्वनी का सबसे important पार्ट था हालगी उन्होंने क्या किया उन्हों असाय वस्था थी उनके पास पूरा अवाय असाय हो गए थे भगवान के उपर पूरा शर्नागत हो गए थे भगवान की क्रीपा के उपर पूरा आशित हो गए थे जिस परकार से द्रौपती की भी ऐसी इस्तिती थी जब पूरी तरह से असाही हो गई असाहय हो गई पूरी तरह से भगवान के उपर निर्भर हो गई तो भगवान उसकी मदद के लिए आ गए इसी परकार से विश्वा मित्रमुनी की तपस्या के लिए विश्वा मित्रमुनी की मदद करने के लिए भगवान वहाँ पर प्रकट हुए और विश्वामित्रमुणी के पास प्रकट हुए तो विश्वामित्रमुणी ने क्या माँगा विश्वामित्रमुणी ने कहा कि मैं तो यह मैं तो यह मैंटेन कर पाँगा आप मैंटेन कर दीजिए भगवार ने बोला ठीक है मैं तो हजारों लाग को करोड़ों यूनिवर् विश्वामित्र मुनी ने क्या जीवन चल रहा था उनका विश्वामित्र मुनी का जीवन चल रहा था अपने आप को बस वसिष्ट मुनी से स्रेष्ट दिखाना चाते थे उनके जीवन का लक्षे सिर्व यही था अब मेरे को वसिष्ट से स्रेष्ट बनना है तो वो किस रहे हैं वो दिशा नहीं डेख पाए वो यह थौट कि मुझको वसिष्ट मुनी से स्रेष्ट मनना है यह थौट ने उनको एक तरीके से अंधा कर दिया किस परका से भगवान विश्णु का दर्शन उनको प्रावत हो रहा है भगवान विश्णु उनके सामने प्रकट हुए है भगवान विश्णु क्या है उनसे कुछ भी मांगा जा सक रहा है यह वो एक दर्वाजे ऐसे दर्वाजे के उनको ऐसा महसूस होने लगा हुए पशुनदी थी वह एक ऐसे दर्माजे के साम समान थी जिसको मुझे खोलना चाहिए ठा और भगवान से उनकी भक्ती माजनी चाहिए थी उनकी सेवा माजनी चाहिए थी और फिर उठाया नहीं जाता उससे तो प्रात्ना करती ती थी और फिर उठाया नहीं जाता उससे, तो प्राथना करती है, भगवान मेरी मदद करो, आप ही मेरी रक्षा कर सकते हो, मेरा आपके सिवाए और कोई नहीं है, प्लीज मेरी रक्षा करो, अगर आप मेरी रक्षा नहीं करेंगे, तो मेरी रक्षा कौन करेगा, आप ही दीनों का स सामने प्रकट होते हैं और वो उनसे एक छोटा सा आधना सा जो की हजारों करोड़ युनिवर्स अपने अनन्त शेष के रूप में उठा रखे जिनोंने उनके लिए क्या है जिनोंने गोवर्धन साथ इनके लिए अपनी छोटी इमली पर उठा लिया उनके लिए क्या है लग मुर्खता की इससे बड़ी और क्या निशानी हो सकती है विश्वा मित्र मुनी इसी बात के उपर विचार करते हैं कि भगवान मेरे सामने प्रकट हुए लेकिन मैंने क्या मांग लिया स्वर्ग लोग को मैंटेन कर लो भगवान के प्रति भक्ती को मांगना चाहिए था ठी है तो कभी-कभी हम देखते हैं कि जीवन हमारा इसी परकास से होता है जो सबसे महत्पूर्ण लक्षे है हम उसको बूल जाते हैं और जीवन में छोटे-छोटे कुछ ऐसे गोल में धारित कर लेते हैं जो बेसिकली हमारी काम से या इंद्रिय तिप्ती से ज्यादा संबंद न लाइच वज़ेत हैं और उनको फुल फिल करने में अपने जीवन के कुछ टार्गेट को अचीव करने में हम किस दिशा में जा रहे हैं उसका ध्याद रखना भूल जाते हैं इसलिए कहते हैं कि समय-समय पर अपना अवलोकन करना जी है जिसको सिंह हैं खरते देखना पह आपसी आना पॉसिबल नहीं हो, अगर वापिस नहीं आ पाएं, और कभी-कभी अगर किसी एक्सप्रेस वे पे चले जाएंगे ना, उस पे निकल जाएंगे, तो कितना किलोमीटर दूर जाने पर, तो एक यूटन प्राप्त होगा, और कितनी समस्या, कितना टाइं, कितना एन लेट प्लाइन किया उस यह, तो हम जिस दिशा में जा रहे थे, महां कोई कट नी था, और हम थोड़ा लेट भी हो रहे थे, फॉर्म मिलेगा, सेकंड लास्ट दे हमने सोचा कि फॉर्म करना चाहिए, कर लें, लास्ट टे है, फॉर्म लेने समय पर पोँच रहे हैं, हम गल कर दिशा में चले जाते हैं, इसलिए बार बार अपने, बार बार अपना अवलोकन करना चाहिए, क्या मैं सही दिशा में जा रहा हूं के नहीं, लेकिन आज कर लोगों का जीवन इतना तेज गती से है, मान लो उस गलत दिशा में जा रहे हैं, और हमारी गारी फुल का जाए, तो वो अपरुचुनिटी हाथ से छूट जाएगी, बहुत महर्पून अपरुचुनिटी हमको प्राप हुए है, मनुष्य जीवन उसी दोर के समाने है, इसकी यहां पर चर्चा कर रहे हैं, लेकिन विश्वा में तुमने आप विचार कर रहे हैं, कि ब्रहम से कैपिटिलाइज करना चाहिए था, भगवान की चर्णों के पून शर्नागत होना चाहिए था, भगवान की भक्ति को स्विकार करना चाहिए था, है ना, और अगर मैं ऐसा आपने जीवन के लक्षे को मांग लेता, ऐसी इच्छा प्रकट करता, तो इतनी मुश्किलों का शायद शाम नहीं ना करना पड़ता, है ना, तो इस सारी मुश्किले की इसलिए होई, क्योंकि जो सही उनका लक्षे का चुनाव सही नहीं था, ठीक है, और फिर उनको और क्या रिलाइज हुआ, कि वसिष्ट मुनी ऐसे ही महान संत नहीं है, ऐसे ही महान सादू नहीं है, ऐसे ही ये फटे हाल तरीके से नहीं रहते थे, जैसे शुरू में चर्चा किया था, बहुत साधारन सा आश्रम था, गाएं जिनके पास हैसी थी, जो सब कुछ परकट कर सकती थी, लेकिन कैसे साधारन जीवन बता रहे थे, और फिर जो हमेशा यातरा करना पसंद करते हैं, वो वसिष्ट मुनी ने क्यों स्विकार कर लिया, एक राजा के यहां आकर उनका प्रीष्ट बनना या पुरोहित बनना, क्योंकि वो जानते थे, भगवान विष्णु, भगवान राम के रूपने प्रकट होने वाले हैं, और इसलिए उनकी सेवा करने के लिए, उनका संग प्राप करने के लिए, उनकी क्रिपा को प्राप करने के लिए उनको स्विकार किया, तो बोले कोई मुर्ख नहीं थे, उनका परपस बहुत जादा ऊचा था, ठीक है, और फिर विश्वा मित्मुनी, अब क्योंकि आप तो जब वो अब रिलाइस कर रहे हैं, है ना, और ले जाने के लिए, है ना, तो उनको सिक्षा देना, राक्ष शुपा बद करना तो केवल एक भाना था, जो गल्ती पहले किया था, अब भो गल्ती नहीं करना, पहले जब भ्रह्म निशी बनने से पहले गल्ती किया था, विश्णु का संग प्राप को पर भी, उस संग को प जाना पड़ा, उनसे थोड़ा गुसा भी करना पड़ा, लेकिन भगवान राम का संग चाहिए चाहिए, इस परकार से ये मौके को अब हाद से नहीं जाने देना, तो असलिए ये कारण था, इसलिए भगवान राम के साथ कुछ समय बिताना चाहते थे, उनका कुछ संग प्र करना चाहते थे, उनकी कुछ कृपा को हासिल करना चाहते थे, ताकि जो उन्होंने ये जीवन में कुछ शक्ती अरपन किया है, और अरजन किया है, ये प्रात किया है, वो भगवान को अरपन कर पाएं, और भगवान का कपूर्ण शरनागती को स्विकार कर पाएं, भगवा भगवान राम को और लक्षमन को अपने साथ लेकर आये थे, असली कारण था उनका संग करना, ना इनको सिखाना, उनका टीचर बनना, उनके साथ कुछ इंटीमेट टाइम बिताना, डीलिंग करना, जितना समय वो बिता पा रहे थे उनके साथ, उनका बहुत महसूस हो था, त बस अब एक सेवा शेष रह गया है, कल भगवान राम का विवाह का सेवा है, बस वो सेवा शेष रह गया है, उसके बाद भगवान राम को सब कुछ समर्पन कर दूँगा, और भगवान राम के समरण के साथ माले की तरफ चला जाओंगा, और जो धरवाजा मैं पहले नहीं इस विचार करते करते हैं वो भगवान राम के सुन्दर रूप का दर्शन करते हैं जोगी भगवान राम उसमें विश्राम कर रहे हैं विरसा वे विष्वाम करते एगरा के कूल वी शरनागत होते है और भगवाण रांकि के पाठाट ज होते हैं तो इस प्रकार से विश्वा मित्र मुंही जिनका जीवन द्वेश से शुरु हए था और जिन्होंने बहुत कठनाई से एक ब्रह्म रिशी की इस्तिती को हासिल किया लेकिन ब्रह्म रिशी बनना उनके जीवन का लक्षे नहीं रह गया था महा तक उन्होंने अपने आपको सीमित नहीं कर लिया उन्होंने भगवान की भक्ती को सुकार किया भगवान के भक्त बने इसलिए महान संत है और इसलिए क्योंकि भगवान का इतना संग उनको प्रावत हुआ है ठीक है तो उनके जीवन से प्रेड़ना पाकर हमको अपने जीवन में प्रयाज करना चाहिए सबसे महत्पून तो यही है कि अस determined effort करने चाहिए अस सफलता से गद का पूर्ण शर्नागिती लेना चाहिए और यह जाना चाहिए कि मेरे जीवन का लक्षे भगवान के पूर्ण शर्नागत होना है भगवान की भक्ति को प्राव करना है ना कि इधर छोटे-मोटे गोल से divert होना चाहिए ठीक है इसके लिए हमको समय-समय पर अपना अवलोकन आप पुनर अवलोफन करने की आउशक्ता पड़ेगी, क्या हम सही दिशा में जा रहे हैं, या नहीं जा रहे हैं, अगर हम गलत दिशा में जा रहे हैं, और गलत दिशा में बहुत दूर चले गए, तो हो सकता है, कि हमें वापिस आने में बहुत लंबा समय चल जाए, बहुत तो वो वो ए स्प्सक्राय की तो यह को मैं मुझा मातस हैं। जो हमारी जीतियवन और में कोना से बंद क्या हमाš ben व secular मांस्टर है। मчив किअ समय हेस उचाय में किसे मिलन का इंट रहना है यहां पर शिखाते हैं कि अपने लक्षे क्या है उसको जानना चाहिए और उससे भटकना नहीं चाहिए इसके लिए भगवान की शरण स्विकार करने से पहले गुरु का शरण स्विकार करना होता है और गुरु हमको सही दिशा में लगाये रखते हैं यह कुछ महत्कून शिक्षा हैं जो हम विश्वा मित्रमुनी के जीवन से प्राप्द कर सकते हैं और जिस तरह से हम देखते हैं कि विश्वा मित्रमुनी का किस परकार से प्रगति हुआ और इसलिए उनका ये कांड का नाम बाल कांड रखा गया किस परकार से एक ऐसे व्यक् वान के शुद्धभक्त के रूप में, ठीक है, उनको काम से भी हारे, ख्रोज से भी हारे, लेकिन हिम्मत नहीं हारे, तो यह है, हो सकता है कि हमारे जीवन में असफलता आएंगी, लेकिन हिम्मत नहीं हादना, यह भुछ आवशक है, जो भी ऐसे सरक्मस्टांसिस आते हैं, उ उससे सीखो, और वो गल्ती दुबारा मत करो, यह बहुत आवशक है, गल्ती को रिपीट मत करो, उससे सीखो, और आगे बढ़ो, उनमें सुधार करो, और इस परकास से, गुरू की शन्नागती में रहतन निरंतर रूप से, एक ना एक दिन भगवान की शन्नागती, पून प्राप किया सकता है, बज्या भगवान के पती फ्रेम को विक्सित किया जाता है, और एक और बात इसमें विश्वा मित्रमुनी के जो जीवन चलित से, कि उन्होंने भगवान के नामों का जब उचारन किया, तो पून असाहे अवस्था में वोकर, पून रूप से भगवा के नामों का अचारन असाहे वस्था में करना चाहिए, हरे खृष्णा, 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 हरे बच्चा दो परकार से रूता है माता के लिए एक बार वो रूने का नाटक कर रहा होता है उवाट बार कर रहते हुआ हाँ क्या हुआ गहा आरी हुआ जब वो ऐसे करता हुआ यह गते हैं लेकिन गुट पूर असाई कर चिलाता है तो माता तुरन सारा काम छोड़ कर भाग कर आती है तो जब हम असाहय वस्ता में होंगे तभी भगवान प्रकट होंगे तेकिन जब हम असाहय वस्ता में नहीं हैं हम नाटक कर रहे हैं चैंटिंग करने का या चैंटिंग रोने का तो भगवान भी प्रकटनी होंगे, हम तो भी हाँ यह संतुष्ट है, ठीक है, इसको यह चाहिए, वह हम भोलते हैं, ना धनम, ना जनम, ना सुननी, हा धनम, हा जनम, जो चाहिए, लेलो ठीक है, इनको जो इससे सैटिस्वाइए, तो माता वही दूर से कोई खिलोना पकड़ यह पकड़ा देगी, तो यह इस परकासे पेसलिटी दे देती है, वह खुश हो जाता है उससे, तो ठीक है, चली इस से गुश हो जाया, लेकिन जब रोता है, किसी भी चीज से खुश नहोता, तो मात अपनी गोध में उठाती है, तो इस परकासे भगवान उठाएंगे, औ है किसी को बेट्चा बच्छा माता से पिछ रहोता है कुछ गयरा में दीखा Warren Reich im इसलिए पृज मेरा के लिए मात के लिए माता दूर चली जाती को यह लaps कि ए इस बच्चे को प्रेयास करतों वहका son मुझको अपना एक याद आ रहा है तो यह बहुत छोटा था उस वकद कि लास तो मुझको यादनी को सेकिंड शायद क्लास होगी तो पेरेंट्स के साथ मूवी थेटर में गए थे वहां पर अंधेरा होता है तो महां पर एक रिलेटिव बिल गए जब ब्रेक हुआ था तो उन्होंने बोला इसको मैं बाद में ले आँँगा इंटर्वेल खतम हुआ और उन्होंने मेरे को आइस्क्रीम बगारा दिलाया और कुछ खाने को दिलाया और मेरे को उस लाइन में मेरे हाथ में जो सारी आइटम थी वह फैका मैंने और बहुत तेज रोना शुरू कर दिया तो पहले तो उनको पदा नहीं चल रहा था पेरेंट्स को लेकिन फिर उनको पता चल गया तो इस प्रकास से भगवान भी इस प्रकास से देखते हैं कि अगर यह जब फैसलिटी से खूश है तो अगर आइस्क्रीम चॉकलेट खागे में चूप रहता तो शायद वह भी अपना मस रहते हैं कि आप इस पुश्रण को सुखार करना चाहिए और चाहिए साधना को सेवज श्वा को बन्द नहीं करना चाहिए। द्रिट्ता से प्रियास करते रहना तो कामयाबी का मतलब है हमको भगवान की प्राफ्ट होगी एक दिन यह मतलब है ऐसा नहीं है कि हम भगवान को मजबूर करदेंगे अपने सामने परकट होने के लिए कैसे नहीं आएंगे तो विश्वा मित्रमुनी का ऐसा ही विचार था कि मैं बन के रहूँगा भ्रम रिशी बन के रहोंगा तेकि धीरे धीरे उनका सुद्धी करण होता गया क्यों? क्योंकि उनको बीच में भग विश्नु का दर्शन प्रात हुआ उनका इस्मरंग किया और असहाय अवस्ता में उनने उनके नामों का उचारण किया ठीक है? हरे कृष्णा